डीडी न्यूज के पत्रकार ने सारी हदों को पार कर दिया है और बहुजन बेटी को कह रहा है कि ये बेशर्म हैं। नमस्कार, मेरा नाम NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं national dastak। आप सोचिए, जो तमाम टीवी चैनल के पत्रकार हैं, जिन्हें आप लोग बड़े प्यार से गोदी मीडिया कहते हैं, दरअसल आरजेडी की प्रवक्ता PRIYANKA BHARTI ने ASHOK SHRIWASTVA के प्रोग्राम में आने से मना कर दिया और ये दो कौड़ी का पत्रकार बहुजन बेटी को, आरजेडी की प्रवक्ता को कह रहा है कि बहुत ही बेशर्मी के साथ उसने मना कर दिया। जो उखाड़ना है उखाड़ लो। आपने एम्बियंस सुन लिया। अब आप सोचिए कि ये आदमी किस तरीके से अपने घर में जब जाता होगा, अपनी बहन, बेटियों, माँ या जो तमाम लोग महिलाएं हैं उनका कितना सम्मान करता होगा। जो व्यक्ति लाइव टीवी डिबेट में जो खुद एंकर है वो इस तरीके के शब्दों का प्रयोग कर रहा है, वो इंसान वास्तव में कितना बेशर्म होगा। जानकार बताते हैं, ये ASHOK SHRIWASTVA नाम का आदमी, चेहरे को पहचान लीजिए, यही है ASHOK SHRIWASTVA, डीडी न्यूज का जहरीला एंकर। यही आदमी पहले कांग्रेस की सरकार जब थी देश में, एक कांग्रेस सरकार की तारीफ किया करता था, क्योंकि इसको फायदा लेना होता था। ये सत्ता के साथ हमेशा रहता है। और आज देश में नरेंद्र मोदी की सरकार है और नरेंद्र मोदी की चापलूसी दलाली करने का एक पत्रकार लगातार कर रहा है। और वैसे भी आपको पता होगा, इंडिया अलायंस ने फैसला लिया था, ये तमाम जो नफरती दंगाई मानसिकता के पत्रकार हैं, जो एक पार्टी एक व्यक्ति के चेहरे को लगातार चमकाने का काम करते हैं, इंडिया अलायंस ने कहा था उन लोगों के प्रोग्राम में वे लोग अपने प्रवक्ता को नहीं भेजेंगे। जब पता चला PRIYANKA BHARTI को कि ASHOK SHRIWASTVA का प्रोग्राम है, तो PRIYANKA BHARTI ने दो टूक शब्दों में कह दिया था कि मैं तुम्हारे प्रोग्राम में नहीं आऊंगी। लेकिन ये दो कौड़ी का जाहिल पत्रकार ये खुल के कह रहा है कि बहुत ही बेशर्मी के साथ, अरे तुम बताओ, एक बहुजन बेटी को तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुम खुल के कहते हो बड़ी बेशर्मी के साथ, जो उखाड़ना उखाड़ लो। अरे ये शब्द हम और आप जो समझदार लोग हैं, मैं ASHOK SHRIWASTVA की बात नहीं कर रहा हूं, जो समझदार लोग हैं वे लोग इन शब्दों का प्रयोग अपने घर में नहीं कर सकते हैं। लेकिन ये जहरीला एंकर खुल के टीवी चैनल पे कह रहा है कि जो उखाड़ना उखाड़ लो, बेशर्मी। अब आप सोचिए कि कितनी गिरी हुई मानसिकता इस आदमी की है।
लेकिन इस आदमी के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होगी, इसीलिए कोई कार्रवाई नहीं होगी। डीडी न्यूज प्रशासन कोई एक्शन नहीं लेगा, क्योंकि ये दिन भर सत्ता की चापलूसी करता है, दिन भर दलाली करता है और जो सच होता है इसको दिखाई नहीं देता। ये नैरेटिव सेट करने का काम करता है। और PRIYANKA BHARTI ने इसका जवाब भी दिया है। उन्होंने लिखा, मैं PRIYANKA BHARTI, सावित्री, फूलन, फातिमा, बिरसा, बाबा साहब और लोहिया की मानस संतान हूं और ASHOK SHRIWASTVA जैसे परजीवी नफरती दो टूक समझ ले कि मैं आपके जैसे दो टके के पत्तलकार से कभी नहीं डरती। इंडिया ने इस परजीवी को बाइकॉट कर रखा है, जिस वजह से मैंने शो में मौजूद रहने से दो टूक इनकार कर दिया। दलित, पिछड़े, आदिवासी, अल्पसंख्यक समेत 140 करोड़ भारतीय के टैक्स पे चलने वाले सरकारी चैनल डीडी न्यूज नफरती परजीवी एंकरों का पनागाह बना हुआ है। मीडिया में 90% आबादी वाली बहुजन की भागीदारी शून्य है, इसीलिए यहाँ इतना जहर का माहौल है। इसलिए हम जाति जनगणना करा कर रहेंगे ताकि सभी समुदाय के लोगों का मीडिया में प्रतिनिधित्व हो सके और नफरत के बाजार को बंद किया जा सके। करारा जवाब PRIYANKA BHARTI ने ट्विटर पर देने का काम किया है, लेकिन ये नफरती जहरीला पत्रकार है जो लगातार समाज का माहौल खराब करने की कोशिश कर रहा है, जो सच नहीं बताता बल्कि एक पार्टी के पक्ष में ये लगातार माहौल बनाने की कोशिश करता है। मुझे पता है ASHOK SHRIWASTVA, तुम मेरे इस वीडियो को देख रहे हो और तुम अंदर ही अंदर तिलमिला रहे हो। तुम चाहकर भी कुछ नहीं कर सकते क्योंकि तुमने एक बहुजन बेटी का अपमान किया है और पूरा देश तुम्हारे खिलाफ है, क्योंकि तुम्हारा काम ही है तुम नफरत फैलाते हो, तुम जहर बोलते हो, तुम जहर उगलते हो। और इसीलिए PRIYANKA BHARTI ने खुल करके जवाब दिया है और देश के जो तमाम लोग जागरूक लोग हैं वे लोग खुल करके PRIYANKA BHARTI के साथ आ गए हैं और वे लोग बता रहे हैं कि आज़ाद मुल्क भारत में आज़ादी के 76 साल हो गए, वहाँ पर तुम्हारी जो नफरत की दुकान है वो दुकान चलने वाली नहीं है और नफरत की दुकान पर बहुत जल्द ही ताला लगने वाला है। लेकिन एक चीज़ तो सच है कि तुमने पहले कांग्रेस की चापलूसी की, दलाली की और अब तुम भारतीय जनता पार्टी की दलाली कर रहे हो। मैं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से कहूंगा, मोदी जी ऐसे आदमियों से आप सतर्क रहिए, सावधान रहिए, क्योंकि अपने फायदे के लिए कुछ भी कर सकते हैं, किसी भी हद तक जा सकते हैं। अगर ये bjp के वफादार कार्यकर्ता होते, नेता होते या bjp के वफादार पत्रकार होते, वैसे पत्रकारों को किसी का वफादार नहीं रहना चाहिए, नहीं बनना चाहिए। लेकिन अगर मान लिया जाए ये bjp के पक्ष में शुरू से ही नैरेटिव सेट करता तो समझ में आता, लेकिन ये देखता है कि मलाई किधर है, ये व्यक्ति वहीं पर चला जाता है। और इसने bjp को ये बताने की कोशिश की है कि देखिए भारतीय जनता पार्टी के लोगों, मेरे ऊपर ज़्यादा भरोसा मत करो। और भारतीय जनता पार्टी के तमाम जो समझदार, बुद्धिमान, आला कमान जो है bjp का, वे लोग जानते होंगे कि अशोक भारती को पत्रकार नहीं पत्तलकार कहा जाए तो ज़्यादा ही बेहतर होगा। और पत्रकारिता की सारी गरिमा को इस बंदे ने पार कर दिया है, क्योंकि पत्रकारिता में, पत्रकारिता की पढ़ाई मैंने भी की है और मुझे उम्मीद है अशोक श्रीवास्तव नामक जहरीले एंकर ने भी पत्रकारिता की पढ़ाई की होगी, लेकिन वहां पर कहीं नहीं बताया गया है तुम किसी व्यक्ति को, तुम किसी महिला को बेशर्म कह करके जो उखाड़ना है उखाड़ लो, ऐसे शब्दों से नवाज करके तुम उसको अपमानित नहीं कर सकते। पत्रकारिता का जो दायरा है उस दायरे में ये शब्द कहीं आता भी नहीं है। और इसीलिए मैं खुल के कह रहा हूं, क्योंकि अशोक श्रीवास्तव ने सारी हदों को पार कर दिया और जिसको बेशर्म कह रहा है या जो उखाड़ना उखाड़ लो, सबसे ज़्यादा बेशर्म अशोक श्रीवास्तव तुम हो। इसीलिए पूरा बहुजन समाज तुम्हारे खिलाफ है। तुम नफरत फैलाते हो, तुम जहर बो-, बोते हो, तुम जनता की आवाज़ को डीडी न्यूज़ के माध्यम से नहीं उठाते हो और इसीलिए तुम्हारे खिलाफ सोशल मीडिया पर लोग ट्वीट करने का काम कर रहे हैं। मैं फिर से कह देना चाहता हूं अशोक श्रीवास्तव, मैं बता देना चाहता हूं आपको कि आप तक ये वीडियो जरूर पहुंच गई होगी और आप कितने बड़े बेशर्म हैं, चापलूस हैं, आपको भी पता चल गया होगा। खैर, आप तो पहले जानते होंगे कि आजकल आप चापलूसी में किस तरीके से एक पार्टी के पक्ष में लगातार कसीदे पढ़ने का काम कर रहे हैं, ट्वीट कर रहे हैं और पूरा बहुजन समाज गुस्से में है क्योंकि तुमने बहुजन बेटी को अपमानित किया है, PRIYANKA BHARTI को तुमने अपमानित किया है। और PRIYANKA BHARTI जैसे तमाम प्रवक्ता जो हैं बहुजन समाज से आते हैं, वे लोग ऐसे नफरती एंकरों को सबक सिखाने का काम लगातार करते आ रहे हैं। धन्यवाद।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।